ताइवान की बॉक्सर लिन्यू टिंग ने फैरिस दोहजार चौबिस में उलम्पिक में बुल्गारिया की सुवेत लाना स्टेनिवा को हरा कर अपना पदक पूरा किया अलजारिया की इमान खलीफ की तरह ही लिन्ग के जेंडर पर भी सवाल उठाये जा रहे हैं कुवार्टर फाइंडल में हार मिलने के बाद बुल्गारिया की सुवेत लाना स्टेनिवा ने हाथ से एक्स साइन बना कर अपना विरोध दर्च किया लिन्ग और अलजारिया की इमान खलीफ दोनों पर लिंग पर इक्षड को लेकर सवाल उठाये गए खलीफ की तरह ही लिन्यू टिंग को भी बॉक्सिंग इंटरनाशनल बॉक्सिंग फेडरेशन ने 2023 में महिला वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपिन्शिप के दौरान बैन कर दिया था रविवार को हुए क्वाटर फाइनल मुकाबले में लिन्न ने बॉल्गारिया की स्वेट लाना स्टेनिवा को हराया 57 किलोग्राम काटेगरी में 28 साल की लिन्न ने एक तरफा हासल की इस जीत के साथ ही लिन्न ने कम से कम ब्रॉंज मेडल पक्का कर लिया बॉक्सिंग में 4 मेडल दिये जाते हैं सेमी फाइनल्स में हारने वाले बॉक्सर के बीच ब्रॉंज मेडल का मैच नहीं होता दोनों ही बॉक्सर को ब्रॉंज मेडल दिये जाते हैं मुकामले के बाद 34 वर्षे स्वेतिलाना स्टैनिवों ने दर्शुकों को अपने हातों से X का निशान दिखाया गुस्से में दिख रहे स्टैनिवों ने पत्रकारों के बात करते हुए इंकार कर दिया लेकिर उनके कोच बेरिसलावा जॉर्जिया ने एक कावस का टुकड़ा पकड़ा हुआ था इस पर लिखा था मैं XX हूं महिला खेलो को बचाओ आम तोर पर पुर्षों में X और Y क्रोमोजूम होता है जबकि महिलाओं में दोनों X क्रोमोजूम होते हैं इससे पहले इमान खलीफ ने भी 66 किलोग्राम वर्ग में अपना क्वाटर फाइनल मुकाबला जीत कर कम से कम एक ब्रोज मिंडल पका कर लिया था पिछले साल विश्व चैंपियंशिप में लिंग पर एक्षड में असफल होने के बाद खलीफ और लिंग को आयोग गोशित कर दिया गया था लेकिन पैरिस ओलम्पिक में उन्हें खेलने के अनुमती दे दी गई दोनों मुक्केबाज 2021 में टोक्यो ओलम्पिक में भी हिस्सा लिया था लेकिन कोई भी पदक नहीं जीता था गौर तलब है कि अलजारिया की इमान खलीफ भी क्वेटर फाइनल मुकाबला जीत चुकी है इवान खलीफ ने क्वेटर फाइनल मैच में हंगरी की लुकान ना हमोरी को हराया था खलीफ ने मुकाबले में एक तरफा पांच शून इसे जीत दर्च की अब साथ अगस्त को सेवी फाइनल मैच के लिए मैदान में उतरेंगी ऐसे एपडेट्स के लिए देखते रहिए न्यूस वैल इंडिया